जय नारायण व्यास विश्वविद्यालय के अंतर्गत बीए द्वितीय वर्ष के हिंदी साहित्य के जो विद्यार्थी हैं, उनके कोर्स में गजानन माधव मुक्तिबोध का एक निबंध चलता है, साहित्य के दृष्टिकोण। गजानन माधव मुक्तिबोध जो है, वो मनोवैज्ञानिक साहित्यकार माने जाते हैं। 1917 में उनका जन्म हुआ है 1964 में उनकी मृत्यु हो गई है। और अज्ञेय द्वारा जो संपादित तार सप्तक था, जो कविताओं का संग्रह था तार सप्तक, उस तार सप्तक के पहले तार सप्तक के पहले कवि माने जाते हैं ये। मुक्तिबोध जो है, इनको प्रगतिशील कविता और नई कविता की कड़ी माना जाता है। इनकी जो किताबें हैं, अगर आप कहानी संग्रह देखें तो काठ का सपना है, सतह से उठता हुआ आदमी है, ये इनके कहानी संग्रह है। इन्होंने एक छोटा सा उपन्यास भी लिखा है विपात्रा नाम से। और इनके जो काव्य संग्रह है, कविताओं की किताब है, वो एक तो है चाँद का मुँह टेढ़ा और भूरी भूरी खाक धूल, ये बहुत प्रसिद्ध है। चाँद का मुँह टेढ़ा है और भूरी भूरी खाक धूल, ये दोनों किताबें बहुत प्रसिद्ध है। और इनकी अगर प्रसिद्ध कविताओं की बात की जाए तो अंधेरे में इनकी प्रसिद्ध कविता है, नास देवता है, ब्रह्म राक्षस है और भूल गलती है, लकड़ी का रावण है। ये तमाम कविताएँ मनोवैज्ञानिक भी है और आम आदमी के जीवन व्यवहार, उसकी मनोवैज्ञानिक समझ, मनोवैज्ञानिक जो व्यवहार है, उन तमाम चीज़ों को सामने रखती है। अगर मुक्तिबोध के संपूर्ण साहित्य को किसी को पढ़ना हो तो छह खंडों में मुक्तिबोध रचनावली के नाम से साहित्य आपको उपलब्ध हो जाएगा। तो 1917 में जन्म लेने वाला आदमी 1964 में जो है काल कवलित हो जाता है, मृत्यु हो जाती है, तो ज़्यादा लंबे समय ये जिए नहीं। आम साहित्य आम आदमी माने जाते हैं, आम आदमी की आवाज़ माने जाते हैं, लेकिन साहित्यकार तगड़े थे ये। अब इनका जो निबंध है साहित्य के दृष्टिकोण, इसकी खास बात क्या है, इस निबंध में इन्होंने ऐसी क्या खास बात बताई है जो इसको आपके कोर्स में डाला गया है। इन्होंने ये कहा है कि जो साहित्य होता है, साहित्य का अर्थ क्या है, साहित्य शुरू कहाँ से होता है और साहित्य को प्रेरणा कहाँ से मिलती है, वो फलीभूत कैसे होता है और साहित्य लोगों को कैसे प्रेरित करता है, साहित्य के कितने प्रकार या कितने रूप हैं और साहित्य का आदर्श क्या होता है, साहित्य की रीति नीति तौर तरीका क्या है, उसका प्रभाव कैसे और कितने लोगों पे किस प्रकार होता है, साहित्य का व्यवहार कैसा रहता है, लेखक या साहित्यकार का स्तर क्या होना चाहिए और लेखक जो है उसका निर्माण कैसे होता है, साहित्यकार का निर्माण कैसे होता है और लेखक या साहित्यकार के दायित्व क्या है, समाज उससे क्या अपेक्षा करे और संस्कृति, शिक्षा, धर्म, इन तमाम चीज़ों में उसका क्या दखल रहता है। भारतीय साहित्य और पाश्चात्य यानी विदेशी, भारतीय साहित्य और विदेशी साहित्य का जो अंतर है या उसका जो समन्वय है, उसको भी मुक्तिबोध ने बहुत बेहतर तरीके से अपने इस निबंध में सामने रखा है। परंपरागत साहित्य क्या होता है, बिकने वाला साहित्य क्या होता है, भड़काने वाला साहित्य क्या होता है, इन तमाम चीज़ों पे मुक्तिबोध ने बहुत बेहतर तरीके से अपनी बात रखी है। और इतिहास रचने वाला साहित्य किस प्रकार का होना चाहिए, जो कालातीत होता है, लंबे समय तक लोगों पे प्रभाव रखता है और इतिहास में दर्ज हो जाता है, एक ऐतिहासिक घटना बन जाता है, ऐतिहासिक दस्तावेज बन जाता है, तो ये साहित्य किस प्रकार का होता है और उसका निर्माण कैसे होता है, इस पे भी इन्होंने बेहतर टिप्पणी की है। साहित्य की इन्होंने एक सीधी परिभाषा बताई है, साहित्य साहित्य, यानी जो लोगों का कल्याण करे, लोगों का भला करे, लोक कल्याण की बात करे, मानवीयता की बात करे, उसको साहित्य कहा जाता है। तो साहित्य का सबसे बड़ा दृष्टिकोण तो उसका मानववादी होना है। इन तमाम चीज़ों पे इन्होंने टिप्पणी की है। अगर हम लोग विशेषताएं देखें साहित्य की, तो जो सबसे पहली विशेषता है मुक्तिबोध के अनुसार वो है कि साहित्य का लक्ष्य क्या होना चाहिए, साहित्य का क्या टारगेट है, साहित्य क्यों लिखा जाता है, उसका उद्देश्य क्या है। इसके ऊपर मुक्तिबोध ने बहुत बेहतर तरीके से बात की है और बहुत सिलसिलेवार तरीके से समझाया है कि साहित्य का लक्ष्य क्या होना चाहिए। साहित्य के अनेक लक्ष्य हो सकते हैं, लेकिन एक लक्ष्य सीधा है कि साहित्य से लोक कल्याण होना चाहिए, लोगों का भला होना चाहिए, ये उसका मूल जो है वो लक्ष्य है। अगर दूसरी विशेषता देखें तो विद्वानों और लेखकों के मतों को इन्होंने प्रस्तुत किया है। अनेक विद्वानों ने अनेक अनेक अनेकों तर्क दिए हैं, अलग अलग मत दिए हैं, परिभाषाएं दी है, विभिन्न प्रकार के अर्थ प्रस्तुत किए हैं। तो बहुत सारे लोगों की बात इन्होंने सामने रखी है। पुराने साहित्यकार प्लेटो, अरस्तु से लेकर के हिंदी के साहित्यकार भले प्रेमचंद हो या अन्य साहित्यकार हो, उनकी बात भी इन्होंने सामने रखी है। और उन्होंने इनकी जो तीसरी विशेषता है साहित्य का दृष्टिकोण जो इनका निबंध है, उसकी खास बात क्या है, आदर्श और यथार्थ का वर्णन किया है कि साहित्य जो है वो आदर्श को भी प्रस्तुत करे और यथार्थ को भी प्रस्तुत करे। अगर साहित्य धरातल से अलग होगा और सिर्फ ख्याली बातें करेगा, हवाई बातें करेगा, सपनों की बातें करेगा, तो जनमानस के मन में जगह नहीं बना सकता। तो उसमें आदर्श भी हो ताकि लोग उसे उससे प्रेरणा ले सके, और उसमें यथार्थ यानी असलियत का भी भाव होना ज़रूरी है। जैसे दूध और पानी का मिश्रण होता है, वैसे आदर्श और यथार्थ का मिश्रण भी साहित्य में होना आवश्यक है। नवीन और प्राचीन का समन्वय होना चाहिए साहित्य में, यानी नवाचार भी दिखे, नई बातें भी दिखे, पुरानी बातें भी दिखे, किसी को लगे नहीं कि हमारी संस्कृति है या जो सामाजिक ताना बाना है पुराना उसको छोड़ दिया गया, वो तमाम चीज़ें भी साहित्य में होनी आवश्यक है। और नैतिक और अनैतिक पर चर्चा होनी ज़रूरी है साहित्य में। इन्होंने साहित्य के दृष्टिकोण निबंध में मुक्तिबोध ने कहा है कि साहब नैतिकता क्या है और अनैतिकता क्या है, इसको भी साहित्य में बहुत बेहतर तरीके से प्रस्तुत किया जाना ज़रूरी है, क्योंकि अच्छा साहित्य उसको पढ़कर एक अच्छे नागरिक का, एक अच्छे समाज का और राष्ट्र का निर्माण होता है।
लोक कल्याण और जनहित पर साहित्य में बल दिया जाना ज़रूरी है, ये मूल बात है कि साहब लोक कल्याण होना बहुत ज़रूरी है। अगर कोई भी साहित्य रचा जाता है तो उससे लोगों का भला होना ज़रूरी है, जनता का भला होना ज़रूरी है, नहीं तो साहित्य के कोई प्रतिमान, कोई अर्थ नहीं रह जाएंगे। और इसकी एक और विशेषता अगर देखें तो साहित्य का क्या भाव होना चाहिए, उसका भाव पक्ष कैसा हो, साहित्य की बुनावट कैसी हो, उसकी शैली कैसी हो, उसका भाव पक्ष और शैली पक्ष, शिल्प पक्ष, वो दोनों जो है किस प्रकार का होना चाहिए, इस पे भी मुक्तिबोध ने बहुत बेहतर तरीके से अपने निबंध में समझाया है। और साहित्य के मनोवैज्ञानिक रूप पर मुक्तिबोध ने चर्चा की है कि साहित्य जो है वो आदमी की साइकोलॉजी पे, उसके दिल दिमाग पे क्या प्रभाव छोड़ता है। तो बहुत सारे लोगों की बहुत सारी बातों को, बहुत सारे साहित्यकार और विद्वानों की बातों को इन्होंने अपने निबंध साहित्य के दृष्टिकोण में प्रस्तुत किया है और ये अपेक्षा की है कि अच्छा साहित्य पढ़ करके, अच्छा साहित्य लिख करके आदमी अपने व्यक्तित्व का विकास कर सकता है। तो जो बीए सेकंड ईयर के विद्यार्थी है जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय के अंतर्गत हिंदी साहित्य के, उनको ये मुक्तिबोध जी का निबंध जो है साहित्य का दृष्टिकोण, वो अवश्य पढ़ना चाहिए। और इस निबंध को पढ़ने के बाद साहित्य की जो मूलभूत बात है उसको समझना चाहिए कि किसी भी साहित्य का सबसे बड़ा लक्ष्य है इंसानियत, मानवीयता। अगर आप कोई भी किताब पढ़ के, कोई विचार जान के, कोई भाषण सुन के या कुछ भी जो है तकनीकी चीज़ देख करके या साहित्यिक चीज़ देख करके इंसान, इंसानियत का भाव अपने अंदर पैदा कर पाते हैं तो वो अहम है, वो महत्वपूर्ण है। यदि तमाम किताबें पढ़ने के बावजूद भी आप में मानवीयता की भावना नहीं आ पाती है या मानवीयता का क्षरण होता है, वो कमतर हो जाती है, तो फिर साहित्य पढ़ने के कोई मायने नहीं रह जाते। तो मुक्तिबोध जी का धन्यवाद कि उन्होंने इतना अच्छा निबंध लिखा और लोगों को साहित्य से प्रेर प्रेरित, प्रभावित किया कि साहब साहित्य जो है वो आपके जन, आपके जो हृदय में, आपके मन मस्तिष्क में किस प्रकार और कैसे प्रभाव डालता है और उससे अच्छे नागरिक या अच्छे समाज का निर्माण कैसे हो, हो सकता है और वो राष्ट्र और वैश्विक परिदृश्य पे क्या प्रभाव छोड़ता है। तो आपको ये निबंध अवश्य पढ़ना चाहिए। धन्यवाद।